यो व्हाट्स अप गाइस कैसे आप सभी लोग? Welcome back to another game play video तो गाइस आज हम लोग दोबारा से खेलने जा रहे हैं रेंच सिमुलेटर ऑलराइट गाइस तो जैसा कि आप सभी लोग को याद होगा कि लास्ट एपिसोड में मैंने अपने रेंच में एक बहुत बड़ा बार्न हाउस बनाया था, जिसके अंदर अपनी प्लानिंग ये थी कि इसमें हम लोग ढेर सारे पिग एंड काउ को लाके पालेंगे और पिग को मार के उनका मीट बेचेंगे और काउ से उनका मिल्क निकाल के बेचेंगे और फिर हम लोग उससे बहुत सारा पैसा कमा के इस गेम में बन जाएँगे एक बिग बिलियनियर बट बिलियनियर के पास ना यार अभी कोई घर नहीं है, वो बेचारा पीछे उधर टेंट में सोता है। इसीलिए गाइस आज की वाली जो वीडियो है बहुत ज़्यादा अमेजिंग होने वाली है, क्योंकि हम बनाने वाले हैं आज अपना एक अल्ट्रा लग्जरी मेंशन वो भी इस पुराने से खेत में। उसके लिए मुझे मालूम है खेत में साफ करना पड़ेगा, बट हाँ काफ़ी ज़्यादा तगड़ा प्लान है मेरे दिमाग में उसको बनाने को लेके। वैसे भी आप लोग सोच रहे होंगे तेरे पास इतने सारे पिग थे, वो सारे के सारे कहाँ चले गए? तो मेरे पास पहले चार पांच पिग थे भाई, अभी अमीर बनना है, पैसों की कमी पड़ रही थी, इसलिए मैंने इस बार्न हाउस के अंदर ना पिग ला के भर दिए। और अभी ये जो पिग है ना ब्रीड कर करके देखो कितने सारे छोटे छोटे पिग लेकर आ चुके हैं। बट यार देखो इन इतने सारे पिग से ना पैसा तो बहुत ज़्यादा मिल जाता है, बट इन्हें पालना बहुत ज़्यादा मुश्किल है। देख रहे हो कितने बड़े बड़े मैंने यहाँ पर ये बाउल बना दिए। कहाँ ऊपर चढ़ रहा है, नीचे से खा ले मोटे। मतलब कि देख रहे हो भाई कितना सारा खाना मैं इनके लिए लेकर आया हूँ। बात बात पे इन्हें खाना की कमी पड़ते रहती है। खैर हाँ यार, खाएंगे तभी तो बड़े होंगे, और बड़े होंगे तभी तो इनसे हमें ज़्यादा मीट मिलने वाला है। तो भी इनको खाना वाना खाने देते हैं, फिर बाद में हम लोग इन्हें ले जाके बेचेंगे। बट हाँ यार इनकी केयर करना ना सच्ची में बहुत ज़्यादा हार्ड है। ये जगह छोटी पड़ रही थी इसलिए मैं उन्हें वहाँ ले गया हूँ। अब देखो बात करते हैं एक बड़ा मेंशन बनाने की। तो हमें बड़ा मेंशन बनाने के लिए बहुत सारी लकड़ियाँ चाहिए और उसके साथ साथ बहुत सारा मेटल भी चाहिए अगर हम उसमें कुछ मेटल का मटेरियल यूज़ करते हैं तो। बाकी ये जो अपनी आप ये देख पा रहे हो ना भाई साहब, सेम टू सेम वही हाल अपने चिकन्स का भी है। यहाँ पर आप देखो कितनी सारी चिकन्स अपने पास हो चुकी है। मेरे पास ये ना बास्केट है, इसके जितने भी एग है ना वो मैं सारे के सारे इस बास्केट में रख देता हूँ। और अभी ना जितनी भी चिकन है ना यार, ये जगह ना चिकन कूप इनके लिए बहुत ज़्यादा छोटा पड़ रहा है, तो इनको ना मैं बड़े वाले चिकन कूप में उधर वो जो देख रहे हो ना सामने उसके अंदर मूव कर देता हूँ। वहाँ पर ये अच्छे से स्पेस में रह पाएंगे ना आराम से, ज़्यादा बढ़िया रहेगा। चलो भाई सारे के सारे एग मैंने यहाँ से कलेक्ट तो कर लिए हैं। इसको मार्केट में ले जाके तो नहीं बेचूंगा मैं, इसको यहीं पर रखे रहने देते, बाद में बेचेंगे ओवोस्कोप से स्कैन करके। तो अभी सबसे पहला काम मैं ये करता हूँ कि ये जितने भी चिकन्स हैं ना इसको इन बड़े वाले चिकन कूप में मूव कर देता हूँ, क्योंकि अभी इनकी जनसंख्या बहुत ज़्यादा बढ़ चुकी है, तो ये यहाँ पे रहेंगे तो ज़्यादा बेटर रहेगा। तीन चार मैंने मूव कर दिए, बस रह गए हैं छोटे वाले, इनको भी लेकर आना होगा। चलो भाई ये भी आ गई, तू भी चल। ओके गाइस, तो अभी ना मैंने एक एक करके हर एक चिकन को, उनके चूजों को यहाँ पे मूव तो करवा दिया है, बट अभी ना मुझे इनके लिए यहाँ पर एक खाने पीने का सिस्टम भी बनाना पड़ेगा, क्योंकि एक अच्छी बात यह है कि जो चिकन है ना वो इस जगह से बाहर नहीं निकलती। मुझे जब भी एग्स कलेक्ट करने होंगे मुझे बस यहाँ पर आना है, इसको ओपन करना है, then सारे के सारे एग कलेक्ट कर लेने हैं। फिलहाल अभी इसे बंद कर देता हूँ। मुझे इनके ना खाने पीने के लिए यहाँ पर बाउल बनाना पड़ेगा।
एक वाटर का बना देते हैं और एक फ़ूड का बनाते हैं। तो बाउल बनाने के लिए मुझे पहले जाना है बिल्ड में। आ, इनका बाउल कौन सा बेटर रहेगा? छोटा वाला बनाऊँ बड़े वाला? वैसे यार इनकी ना हाइट बहुत कम होती है तो छोटे वाला बाउल बनाएँगे वही ज़्यादा बेटर रहेगा। एक फ़ूड वाला मैं रख देता हूँ इधर को। अब दो मुझे इनके लिए वाटर वाले भी बनाने हैं तो ये रहा स्मॉल वाटर बाउल। तो वाटर वाले ना साइड में रख देते हैं दोनों के दोनों तो एक रखना है यहाँ पे और एक इसके साइड में कुछ इस तरीके से लेट्स गो अब बस ना गाइज ये इनके ब्लूप्रिंट है। मुझे इसके अंदर ना लाके लकड़ियाँ लगानी है, तभी ये पूरा कंप्लीट होगा। लेट्स गो हम लोग यहाँ से बाहर निकलते हैं और मुझे इसे तोड़ना होगा क्योंकि अभी ये मेरे किसी भी काम का नहीं रह गया है। ये मैंने इसे तोड़ा, ये भी तोड़ा और लेट्स गो ये मैंने इसे पूरा तोड़ दिया है। फ़िलहाल अभी मेरे पास जितनी भी वुडन लॉक्स पड़े हैं ना, वो सारे के सारे अंदर ही हैं। तो चलते हैं सीधा अपने मेन रूम में और यहाँ पे ले जाकर इन मशीन को स्टार्ट करते हैं और इसमें लकड़ियाँ फिट करते हैं। लेट्स गो एक प्लैंक दो, तीन, चार। ये खुला गेट इसमें ला के मैंने लगा दिए तो फ़ूड वाला कंप्लीट हो चुका है। फ़िलहाल अभी मैं ये दो कंप्लीट कर देता हूँ, उसके बाद मैं मार्केट जा रहा हूँ, वहाँ से मैं ढेर सारी लकड़ियाँ खरीद के लाऊँगा। लेट्स गो इसको करते हैं ओपन तो फ़ूड वाला कंप्लीट हो गया था, एक वाटर वाला भी कंप्लीट कर देते हैं। अभी इन दो प्लैंक्स को मैं यहाँ नीचे रख देता हूँ, अब मुझे इनको पानी ला के देना है। हम्म तो ये डाली बकेट मैंने अपने वेल में, ये लगी डुबकी। चल भाई पानी बाहर आ जा। गोल गोल घुमाने में से यार बहुत ज़्यादा मज़ा आता है कसम से। ऑल राइट तो बकेट ऊपर आ चुकी है, जल्दी से ले जाके पानी डाल देते हैं भाई। लो पानी पियो, पानी आ गया। अब बस थोड़ी देर में तुम्हारे लिए मैं फ़ूड भी ला रहा हूँ, अंदर आराम से बैठो तुम सब। इन लोग को भी फ़ूड दे देता हूँ क्योंकि यार ये बहुत ज़्यादा खाना खाते हैं। मतलब कि ना सीधा सा फंड है कि जितने भी पिग हैं वो ज़्यादा खाना खाते हैं और जितने भी चिकन्स हैं वो ज़्यादा पानी पीते हैं, वो खाना बहुत कम खाते हैं। तो इनको भी फ़ूड दे दिया है। एक बोरी लेकर चलता हूँ अपने प्यारे प्यारे चिकन्स के लिए। ये खोला गेट, लो भाई तुम्हारे लिए फ़ूड भी आ गया। मुझे मत परेशान करना, ठीक है? मैं जा रहा हूँ मार्केट। अरे इसके ऐसे कितने बाहर कहाँ रही है, अंदर चल। ये करा गेट बंद, लेट्स गो. भाई बाहर निकलने लग गए दो मिनट में। हाँ तो अभी ना मुझे बहुत बड़ा मेंशन बनाना है। मैं चाहूँ तो लकड़ियाँ बैठ के सारी की सारी काट भी सकता हूँ, पर अभी ना अपने पास पैसे बहुत ज़्यादा हैं। तो मैं सोच रहा हूँ कि ना मार्केट से ही सारी लकड़ियाँ खरीद के लाते हैं एक ही बार में, और जितनी भी लकड़ियाँ हैं उन्हीं से अपना पूरा घर बनाने वाले हैं। तो सबसे पहले मुझे यहाँ पर अपना गेट ओपन करना होगा। ये करा गेट ओपन, इसको कर देता हूँ बंद। वैसे यार देखो अभी ना मार्केट जाने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि घर से पहले मुझे बनाना है ब्लूप्रिंट। ये गाड़ी मैं बाहर कर लेता हूँ, बंद बंद बंद, कोई बाहर नहीं आएगा भाई, बड़ा परेशान करते हैं। हाँ गाइस, तो पहले ना हमें ब्लूप्रिंट बनाना है, और ब्लूप्रिंट बनाने के लिए ना पैसे लगते हैं ना लकड़ियाँ लगती है। और मैं ये सोच रहा हूँ कि अपना जो मेंशन है ना उसका फेस मैं इस तरफ में रखूँ, मतलब सामने को ऐसे बार्न हाउस भी दिखेगा और अपना मेंशन भी एकदम बढ़िया सा लगेगा। ओके गाइस, तो अभी ना मैंने फाइनल कर लिया है कि मैं अपना मेंशन कुछ इस डायरेक्शन में ही बनाने वाला हूँ। तो सबसे पहले मुझे जाना है बिल्ड में, और घर बनाने के लिए ना हमें हर एक टाइप का मटेरियल यूज़ करना होगा, जैसे ट्रायंगल फाउंडेशन, नॉर्मल वुड की स्क्वायर वाली फाउंडेशन, और हर door frame, wooden door, wooden triangle floor, wooden roof, बहुत कुछ है इसमें। स्टेयर्स भी अलग अलग टाइप के। तो हम लोग जैसा घर चाहें वैसा बना सकते हैं। ये एक प्रॉपर कस्टम डिज़ाइन हाउस होने वाला है। तो इसको मैं थोड़ा बड़े साइज़ का बनाता हूँ, ठीक है? पहले हम लोग इसे यहाँ पर रखते हैं, फिर इसके राइट साइड में एक और। बस यार ये स्ट्रेट तो हो रहा है ना, पता चला थोड़ा तिरछा सा बन जाए तो गंदा लगेगा, पता नहीं क्यों। Let's go यहाँ पर भी एक लगाया, यहाँ पे भी एक लगाया, यहाँ पे भी एक लगाया। भाई बहुत ज़्यादा बड़ा नहीं हो जाएगा ये घर? खैर बड़ा होगा तभी तो बढ़िया भी लगेगा ना। यार यहाँ पर बहुत सारा सामान है, मुझे पहले सारा का सारा सामान ना इसको भी तोड़ देता हूँ, ये किसी काम का नहीं रह गया अब, क्योंकि इसके अंदर जितना भी सामान था, मतलब जो भी चीज़ें थी हमने सारी यूज़ कर लिया है। ये बाहर बहुत सारा पानी है, ये भी हटाओ, ये भी हटाओ, ये बेटा, ओए कुआँ नहीं, कुआँ नहीं हटाना भाई, बड़ी मुश्किल से बनाया था। वैसे फ्लो फ्लो में ना मैं कुछ ज़्यादा ही बड़ा घर बना रहा हूँ, इतने की तो जरूरत भी नहीं है, थोड़ा सा छोटा कर देते हैं दोनों साइड से। तो गाइस ये साइज ना मुझे इनफ लग रहा है, बस लेफ्ट साइड से मुझे ना एक ये वाली फाउंडेशन और तोड़नी होगी, ये भी किसी काम की नहीं है। अब ये दोनों साइड से बराबर हो जाएगा अगर फ्रंट से देखे तो। बाकी अब हम लोग आगे का बिल्ड करते हैं। One two three four five six. All right guys, तो फाइनली जो फ्लोर की फाउंडेशन है वो समझ लो ऑलमोस्ट पूरी कंप्लीट हो चुकी है। अब मैं सोच रहा हूँ कि ना यार अपने मेंशन में एक गैराज होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, तो उस गैराज के लिए ना मुझे यहाँ पर एक रैंप लगाना होगा। वेट, तो ये रहा वुडन फाउंडेशन रैंप, वो मैं यहाँ पर लगा देता हूँ। अब अपनी कोई भी गाड़ी आएगी वो इस पर यूँ चढ़ेगी, फिर उसके बाद अगर हम उसे यहाँ से निकालना है तो उसको मुझे एक रैंप यहाँ पे भी लगाना होगा। वेट, कुछ इस तरीके से। <laughs> अब गाड़ी वहाँ से आएगी और यहाँ से जहाँ जाना है चले जाएगी। अब ये भी बन गया तो मैं एक काम करता हूँ, इसके साइड साइड में ना हम लोग शॉर्ट वॉल लगा देते हैं ताकि गाड़ी अपनी कवर रहे, मतलब बाहर से कोई जानवर वानवर आकर उस पर टक्कर ना मार दे। <laughs> इतना नहीं होने वाला वैसे। हाँ तो अब हम लोग एक काम करते हैं, यहाँ पर भी एक शॉर्ट वाली वॉल लगाते हैं कुछ इस तरीके से, और ये हो जाएगी घर की मेन एंट्रेंस, इसलिए हम लोग यहाँ पे वॉल नहीं लगाएंगे, इसके आगे वॉल लगा देते हैं कुछ इस तरीके से। Let's go, काफ़ी सही लग रहा है वैसे। अब इसके बाद हम लोग यहाँ पे गैप देके एक वॉल इधर लगाते हैं, फिर यहाँ पर भी गैप छोड़ देते हैं। और वो गैप मैंने क्यों छोड़े हैं वो मैं आपको बताता हूँ, क्योंकि मैं चाह रहा हूँ कि अगर हमें घर के अंदर एंटर होना हो ना तो हम लोग अपनी पार्किंग से भी हो पाएँ, इसलिए यहाँ पर मैं वो वाली वॉल लगाऊंगा जिसमें डोर का फ्रेम भी हो। हाँ ये लग रहा है ना काफ़ी सही। तो एक यहाँ पे लगा दिया, एक यहाँ पे लगा दिया। अब एक मेन गेट पे यूँ लगेगा तो अच्छा लगेगा ये, नहीं अच्छा गंदा लग रहा है, एक यहाँ लगाते हैं, ठीक है। यहाँ पर स्टेयर्स लगनी चाहिए, रुक जाओ मैं इधर के लिए ना स्टेयर्स ढूंढ के लाता हूँ। स्टेयर्स, ये रही स्टेयर्स, ये यहाँ पर लग जाएगी। ओ नाइस, अभी देखो घर का ना एकदम बेस तैयार हो चुका है। अगर हमें घर में जाना है हमें यूँ स्टेयर्स चढ़नी है। ये बाहर का थोड़ा बहुत एरिया हो गया, ऐसे हम लोग यहाँ पर कुछ ना कुछ सामान रख देंगे। घर के अंदर हम लोग यहाँ से भी एंटर हो सकते हैं, और अगर पार्किंग से आते हैं मतलब गैराज से आते हैं तो यहाँ से एंटर हो सकते हैं। थोड़ी बहुत माइकल के घर की कॉपी हो रही है वैसे। <laughs> वैसे बैक साइड ना मैंने थोड़ी ख़राब सी बना दी, मुझे ये चीज़ तोड़नी पड़ेगी। यहाँ पर फुल वॉल होनी चाहिए, हाँ कुछ इस टाइप से। और मुझे यहाँ पर एक दो फाउंडेशन और लगानी होगी आगे को, थोड़ी कॉर्नर वाली फाउंडेशन लगाते हैं, वो भी तो है ना इसमें ट्रायंगल वाली। वेट पीछे थी ये रही ट्रायंगल फाउंडेशन, ये लगाते हैं यहाँ पे। और सेम टू सेम इस साइड पर भी हम लोग एक ये वाली फाउंडेशन लगाते हैं, इसके बीच में भी, यहाँ पे भी, यहाँ पे भी। Let's go, अभी काफ़ी सही लग रही है ये चीज़। अब यहाँ पे लगाते हैं शॉर्ट वाली वॉल, एक दो तीन, चार। ये थोड़ा सा बालकोनी टाइप एरिया हो जाएगा अपने लिए। या फिर एक काम करते हैं, इसको ना बैक साइड के एंट्रेंस बना देते हैं, ये तोड़ के। मेरा गेम एफपीपी कैसे हो गया? अच्छा बिल्ड में एफपीपी चलता है। हाँ तो यहाँ पे मुझे लगानी है स्टेयर्स, इसे कर रोटेट, वेट एक लग गई, दूसरी लग गई। ये काफ़ी सही लग रहा है। अब हमें अंदर की एक एंट्रेंस बनानी है, तो मुझे यहाँ की एंट्रेंस के लिए एक और डोर फ्रेम, यार पीछे हम लोग विंडो भी तो बना सकते हैं ना, विंडो मैंने कहीं नहीं लगाई अभी तक। तो एक विंडो अपनी लगेगी यहाँ पे, एक विंडो लगेगी यहाँ पे, और बीच में लगेगी एंट्रेंस। तो उसके लिए मेरे को लगाना है डोर फ्रेम, ये वाला। Let's go. भाई साहब बेस तो काफ़ी सही लग रहा है अपना। विंडो वाली वॉल मुझे अब हर जगह लगानी पड़ेगी। यहाँ पर तो खैर अच्छी नहीं लगेगी, यहाँ पर एक लगा देते हैं, सेम टू सेम यहाँ पर एक लगा देते हैं, और दो विंडो अपनी इस साइड पर भी होनी चाहिए। इधर तो एक ठीक है। अब इधर हम लोग नॉर्मल वॉल लगा देते हैं हर जगह। ऑल राइट, तो ये सिलेक्ट करी नॉर्मल वॉल, यहाँ पे भी एक अच्छी लगेगी, यहाँ पर भी एक, क्योंकि एक ही रूम में बहुत ज़्यादा विंडो भी हो जाएगी ना, तो वो भी काफ़ी ज़्यादा अजीब सी लगेगी। ओके गाइस, तो फाइनली घर का ग्राउंड फ्लोर पूरा कंप्लीट हो चुका है। बाकी का काम कल करेंगे, अभी बहुत ज़्यादा रात होने को आ गई है, जल्दी से चल के सोते हैं। लाइट जला के भी सामने का कुछ नजर नहीं आ रहा। गुड मॉर्निंग गाइस, तो अभी सुबह हो चुकी है और काफ़ी ज़्यादा बढ़िया मौसम हो रहा है आज भी। तो यही है वो अपना प्यारा सा घर जो कल रात हम लोगों ने बनाया था। और अभी मैं आप लोग को ना एक चीज़ दिखाता हूँ, आप लोग भी काफ़ी ज़्यादा हैरान हो जाओगे। हाँ तो ये घर तो हो गया, अभी मेरे को इसका ऊपर वाला फ्लोर कंप्लीट करना है, बट अभी ना सबसे पहले हम लोग चलते हैं बहुत सारी लकड़ियाँ खरीदने के लिए मार्केट से, ताकि जितना बनाया उतना तो कंप्लीट हो। और हाँ, जो चीज़ मैं कह रहा था ना, आप लोग देख के हैरान हो जाओगे, वो है एक पिग। भाई लास्ट नाइट ना मैं जब सोने जा रहा था तो मैं सोचा कि सब लोग को ना खाना दे देते हैं ताकि वो भूखे ना रह जाएं पूरे रात भर। तो तभी रात में अपना एक पिग ना बाहर निकल के आ गया था। ये देखो ये घूम रहा, मुझे पता था। भाई साहब रात में इतना अंधेरा था, मेरे को दिख भी नहीं रहा था ये कहाँ चला गया। आज आप आ रहे हो भैंस की देखना कहाँ घूम रहा है, चल अंदर, इसको भी अंदर लेके चलना पड़ेगा भाई, अलग ही मस्ती में है। फटाफट से गेट ओपन करता हूँ, अब देखना कोई और बाहर ना चले जाए। रुक तू यहाँ पे, मेरे को जाने दे बस, मैं अकेला बाहर जाऊंगा। Let's go, फटाफट से गाड़ी में बैठते हैं। और हाँ, मुझे बहुत सारी लकड़ियाँ खरीद के लानी है, तो उसके लिए मुझे ना एक बड़ी गाड़ी भी खरीदनी पड़ेगी जिसके अंदर मैं उतना सारा सामान भर पाऊँ, क्योंकि अभी अपने पास पैसे बहुत सारे हैं पर गाड़ी कोई भी ढंग की नहीं खरीदी मैंने अभी तक, क्योंकि मैं सोच रहा हूँ कि यार एक ही बार में खरीदेंगे सबसे महंगा वाला ट्रक। अब वैसे यार मैं यहाँ तक आया ही हूँ तो एक बारी ना मैं गाड़ियों के रेट पता कर लेता हूँ क्या चल रहे हैं और मुझे कौन सी गाड़ी खरीदनी चाहिए। ओके, तो हम लोग आ गए हैं डीलरशिप के अंदर। हेलो अंकल, कौन कौन सी कार है आपके पास, जरा दिखाना क्या रेट पे है। हाँ ये वाली कार मेरे पास है, ये बेकार है, ये भी बेकार है, ये भी, ये चाहिए भाई। इसके अंदर चार पिग आ सकते हैं या फिर हम चार काउ एक बार में लोड करा के ला सकते हैं। बाकी अभी तक इनके पास कोई भी नई कार नहीं आई, वही पुरानी कार लेके ये लोग बेचते रहते हैं। ओके गाइस, तो ये मैं पहुंच चुका हूँ सीधा हार्डवेयर स्टोर पे। फटाफट से अपनी गाड़ी को अंदर लेके चलते हैं और यहाँ से मुझे खरीदने हैं ढेर सारे वुडन प्लैंक्स। और मैं सोच रहा हूँ कि क्यों ना हम लोग एक ट्रेलर भी खरीद लें, और अपने घर के लिए ना मुझे बहुत सारा पेंट भी यहाँ से खरीदना होगा। ये देखो यहाँ पर हमें पेंट भी मिल जाता है, तो मैं अपने घर पे कौन से कलर का पेंट करूँ यार, मुझे समझ नहीं आ रहा है। येलो करेगा?
येलो से काफ़ी ज़्यादा बढ़िया सी लुक आएगी। वेट बाय कर लेते हैं येलो कलर, पता नहीं कितना आया एक बार में। आ, थोड़ा सा ब्लैक भी कर लेते हैं बाय। ओ वेट, हमने पहले ब्लैक ही बाय कर लिया क्योंकि मैंने इसकी ब्राइटनेस नहीं बढ़ाई थी। अब हुआ है ये येलो और काफ़ी ज़्यादा तगड़ी लुक आने वाली है येलो ब्लैक की। मैं वैसे खाली पीली ओवर एक्साइटेड हो रहा हूँ, मुझे खुद आइडिया नहीं है कैसा दिखने वाला है येलो और ब्लैक कलर का घर। आ, तो पेंट बकेट कहाँ आई है? पीछे है क्या? पेंट बकेट कहाँ है? बाहर आई है? मैं एक बार चेक कर कर आता हूँ भाई, मेरे को दिख नहीं रही कहीं पर भी। हेलो पे पेंट बकेट कहाँ है? ओ सॉरी सॉरी सॉरी, इसी के अंदर तो पड़ी है। हाँ तो हम लोग यहाँ से इसे उठा लेते हैं। शायद मुझे और लेना पड़ेगा, पहले इतना लेके चलते हैं, मुझे आइडिया नहीं है कि इतने पेंट से कैसा दिखने वाला है। इसको यहाँ पे मैं रखवा देता हूँ, दूसरी भी लाते हैं। तो वो येलो था और ये है ब्लैक पेंट कैन, इसको भी मैं पीछे रखवा देता हूँ। पहले इतना सा पेंट करके देखेंगे, अच्छा लगेगा तो और लेकर आएंगे, वरना कोई दूसरा कलर चूज करेंगे। फिलहाल हाँ, अभी मुझे यहाँ से बहुत सारे प्लैंक्स खरीदने हैं और उन प्लैंक्स को ले जाने के लिए मुझे ये ट्रेलर खरीदना है जो कि तो कितना महंगा है भाई ये, टू थाउजेंड वन हंड्रेड डॉलर्स का। अमेजिंग भाई। चलो कोई नहीं, फिलहाल अभी बहुत सारे वुडन प्लैंक्स मैं यहाँ से खरीद लेता हूँ। ओके, सिक्सटीन हंड्रेड की वुडन प्लैंक्स मैंने खरीद लिए हैं और अभी ये सारे के सारे बाहर मेरे को मिल जाएंगे। ओ भाई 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 भाई, पूरी की पूरी जगह ही भर गई। रुक जाओ, अभी मैं ये उठाऊंगा कैसे यार सारे के सारे। पहले एक तो मुझे अपनी गाड़ी आगे करके ना ये ट्रेलर अटैच करना है इससे। आ, जगह ही नहीं है बिल्कुल, रुको यहाँ से जगह साफ करनी पड़ेगी। अबे ऐसे कौन डिलीवरी करता है यार, उठा के फेंक दिए सब। इधर लाओ इसे। वैसे यार सिक्सटीन हंड्रेड में ना बहुत ज्यादा वुडन प्लैंक्स आ जाते हैं। ओके गाइस, तो ये मैं अपनी गाड़ी पीछे तो लेकर आ चुका हूँ और अभी मुझे इस ट्रेलर को अपने गाड़ी से जोड़ना है। अरे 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 ये क्या हो गया? आराम से भाई, आराम से। वैसे हाँ यार, अपनी गाड़ी में ना ज़्यादा फ्यूल भी नहीं है। ट्रेलर को थोड़ा सा मैं बाहर लेकर आता हूँ। अब इसके अंदर मुझे सारे के सारे वुडन प्लैंक्स तमीज में लोड करवाने पड़ेंगे। कुछ इस तरीके से एक रखा, अब सारे के सारे मुझे लेके आने हैं। थोड़ा सा पीछे ही लेके चलते हैं यार, ऐसे उठा उठा के लाऊंगा तो बहुत टाइम लग जाएगा। गाइस इतने सारे प्लैंक्स ना बस खरीदना आसान है, लेकिन उसे इस ट्रेलर के ऊपर लोड कराना बहुत ज़्यादा टाइम टेकिंग वाला काम है यार। कितना टाइम लग गया इन सबको लोड करवाने में, बट मैंने बहुत कम से कम एरिया में सब कुछ लोड करवा दिया है क्योंकि मुझे अभी ना अपने एनिमल्स के लिए बहुत सारा खाना भी लेना है ना आगे से, तो वो भी पीछे वाले एरिया में मैं लोड करवा दूंगा। यार ये ट्रेलर सबसे ज़्यादा यूजफुल आइटम है भाई अपने लिए। बट यार जाने से पहले ना मुझे एक डर लग रहा है कि अपने पास फ्यूल नहीं है, और अगर मैं यहाँ से गैस कैन खरीदूंगा ना तो बस ये खाली एक डब्बा देते हैं मुझे, वो आगे चल के उसमें फ्यूल भरवाना ही पड़ेगा। चलो ले लेता हूँ अभी ना। सबसे पहले हम लोग चलते हैं गैस स्टेशन। तो मैंने यहाँ से ये गैस कैन परचेज कर लिया है, इसको फटाफट से मैं अपनी गाड़ी में लोड करवाता हूँ और अभी वे पॉइंट मार्क करते हैं सीधा गैस स्टेशन का। ज़्यादा दूर नहीं है, मैं गाड़ी में ना कम से कम रेस लेके वहां तक पहुंचूंगा। ओ भाई साहब, लकीली पूरे के पूरे गैस स्टेशन पे पहुँचने के बाद अपनी गाड़ी बंद पड़ गई। वो तो अच्छी बात है कि गैस स्टेशन सामने ही था। जल्दी से इसमें फ्यूल भरवाते हैं भाई। ये रखा गैस के नीचे, ये उठा के इसमें लगा दिया और दबा दिया बटन। चलो भाई, बस बस बस। अब से मैं एक काम करूँगा, हमेशा एक भरा हुआ गैस कैन अपनी गाड़ी की ना डिक्की में रखूँगा। Let's go तो फटाफट से फ्यूल को फिल कर देते हैं अपनी गाड़ी में। गाड़ी में तो फिल हो चुका है, अब मैं लेकिन इसे दोबारा से रिफिल करने के लिए आ चुका हूँ, क्योंकि अब हमेशा इसे अपनी गाड़ी की डिक्की में जो रखना है। चलो भाई, ये भी डन, इसको वापस लगाओ। अब चलते हैं सीधा यहाँ से जनरल स्टोर, क्योंकि वहाँ से हमें लेना है बहुत सारा वीट। तो ये रखवा दिया पीछे, गाड़ी का रिस्टार्ट, let's go. फटाफट से अपनी गाड़ी में यहाँ पे साइड में लगा लेता हूँ और जल्दी से ना हम लोग ढेर सारा बैग ऑफ वीट खरीद के आते हैं। Hello, one two three four five six seven eight nine, जितना आएगा भाई सारा ले लेंगे। दस आ गई ना और खरीदूँगा अभी मैं। ओके, तो अभी मैंने यहाँ पर थर्टी बैग ऑफ वीट खरीद दिए हैं। अब इसको लोड कराना काम सबसे ज़्यादा मुश्किल होने वाला है। तो मैं एक काम करता हूँ ना, इसे भी ना मैक्स टू मैक्स जितना ही अपने पास एक बार में जा सकता है ना उतना लेके जाएँगे। यहाँ पे रखवाओ भाई, ये तो पूरा ही चले जाएगा भर के। एक सेकेंड, हाँ एक बार गाड़ी चला के देख लेता हूँ, चल भी रही है इसके साथ। ओ नाइस, थर्टी की थर्टी बैग ऑफ फीट मैंने लोड करा दी है, पर अभी भी बहुत ज़्यादा स्पेस बचा है। और खरीदते हैं, पैसा पड़ा है अपने में। बस भाई बहुत है, क्योंकि अभी हमें घर भी तो बनाना है ना यार, उसके लिए भी टाइम चाहिए। तो अभी जो एक्स्ट्रा लिया है उसको मैं बैक साइड पे ही लोड करवा देता हूँ। ओके, तो फाइनली सारा काम कंप्लीट हो चुका है। खैर अभी मैं चाहूँ तो और भी बैग ऑफ फीट लाकर इसमें भरवा सकता हूँ, बट जरूरत नहीं है भाई। अभी समझ लो एक महीने का राशन हम लोग एक साथ इस बड़े से ट्रेलर में भर के ले जा रहे हैं, और अभी अपना इतना काम आसान हो जाएगा ना भाई। मतलब मेरे को बार बार मार्केट आने की जरूरत नहीं है। लकड़ियां भी अपने पास बहुत सारी है, जिससे अपना जो घर है वो शायद से पूरा कंप्लीट हो जाना चाहिए। पर गाड़ी सही से नहीं चल पा रही भाई इसको लोड कराने के बाद। फाइनली हम लोग अपने रेंच पे वापस पहुंच चुके हैं और बहुत ज़ोरदार बारिश भी शुरू हो गई है। इतना बढ़िया मौसम था जब हम लोग वहाँ से निकले थे, पर यहाँ पर पहुँचते पहुँचते देखो भाई क्या हाल हो गया है। फिलहाल हाँ अभी ये जितना भी फूड है ना, एक काम करता हूँ सारा का सारा इस बार्न हाउस के अंदर ही लो अनलोड करा देता हूँ, ताकि मुझे बार बार ना लाने और वापस ले जाने की ज़रूरत ना पड़े। बट क्या ये बड़ा सा ट्रेलर अंदर जाएगा भी या फिर नहीं? और अगर मैंने गेट खोला तो हो सकता है सारे पिग बाहर आ जाएं। अभी ना चुपचाप चल के सो लेते हैं, इतना ज़्यादा अंधेरा हो रहा है, कुछ भी नज़र नहीं आ रहा है। Good morning guys, next day finally बारिश बंद हुई, वरना लास्ट नाइट तो भाई साहब जो बिजलियां कड़की है ना भाई, कसम से मज़ा आ गया। फिलहाल हाँ अभी मुझे एक गाड़ी भी अंदर करनी थी, पता नहीं वो इस रेंच के मीन्स इस बार्न हाउस के बड़े से गेट के अंदर जा पाएगी या फिर नहीं। ट्राई करते हैं। मैंने कल रात को एकदम सही तरीके से सेट तो करी थी, बस मुझे बैक में अंदर लेकर जानी है और ये नहीं जा पाएगी, मुझे मालूम था अटक गई, अटक जाएगी। बट एक बात अच्छी है कि अगर मैं अंदर जा, मैं कहाँ से जाऊँगा यार, <laughs> अंदर कहाँ से जाऊँगा मैं, पूरा रास्ता ही बंद हो गया। वेट, इसके ऊपर चढ़ा और अभी मुझे स्पाइडरमैन जंप मार मार के अंदर आना होगा। Let's go. हाँ तो एक काम करते हैं, सारा का सारा सामान ना मैं यहीं पर अनलोड करवा देता हूँ। यहाँ खड़े होकर अगर मैं सामान उतारूंगा ना तो सारा का सारा यहीं पे गिरेगा और कोई भी पिग बा-।
अबे तुम बाहर नहीं जा पाओगे, मैं क्या बोल, अंदर चलती रही ऐसी की तैसी। ये वाला गेट भी बंद होगा, अंदर चलो। ओ मेरा ट्रेलर ही बाहर आ गया। यार इसको देखना, इसको गोली पड़ेगी अब। बेटे पिक की कमी नहीं है, बदमाश मत बनियो, ठीक है ना? रीलोड नहीं थी इसलिए बच गया। अब ये पक्का पिटेगा। बाहर कैसे जा रहा है तू, रुक जा। थ्री टू वन, निकल यहाँ से। अभी थोड़ी बदमाशी आ गया भाई, बाहर यहाँ बदमाशी नहीं चलेगी। चलो सारे के सारे पिक बेचारे डर के मारे, देखो कहाँ भाग गए। ओ वेट, ये काफ़ी सही चीज़ है। अगर मुझे इन्हें अंदर करना है तो मैं ऐसे एक शूट कर दूंगा तो ये डर के मारे अपने आप ही बार्न हाउस में भाग जाएंगे। कहीं ऐसा ना हो कि बार्न हाउस में और सारे के सारे डर के मारे बाहर आ जाएं, उस दिन लेने के देने पड़ जाएंगे। हाँ तो वेट, अभी सारा का सारा सामान मैं ऊपर से अनलोड करवा देता हूँ। फिर ये बाहर आ गया, रुक जा, दोबारा समझानी पड़ेगी। चलो अंदर फटाफट। अबे तो डर भी नहीं रहे। ऑल राइट गाइस, तो मैंने फाइनली सारे के सारे बैग ऑफ वीट उठा के अंदर तो रख दिए हैं और टाइम बचाने के लिए ना मैंने इन्हें यूं ही जमीन पे फेंक दिया, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। और अभी इनको भी बहुत ज़्यादा भूख लग रही होगी क्योंकि इनका सारा का सारा खाना खत्म हो चुका है। तो मुझे खाना भी डालना है इन्हें और थोड़ा सा पानी भी लाकर देना होगा। दूसरा वाला बाउल भी फुलफिल कर देते हैं। ऑल राइट, तो ये पूरा भर चुका है। पानी इन्हें बाद में देते रहेंगे क्योंकि पानी वैसे भी ये बहुत कम पीते हैं। ये रही वाटर बकेट, इसको हमने लगाया वेल में और अभी ये जा चुकी है नीचे। ये पकड़ा वेल, अभी इसे हमें घुमा घुमा के बाहर लाना है। ऑल राइट, तो मैंने वेल से पानी भी निकाल लिया है। अब जल्दी से ले जाके मैं इन्हें पानी भी देता हूँ। एक बकेट में ना इनका पूरा दिन निकल जाएगा, इतनी ज़्यादा जरूरत इन्हें नहीं पड़ती पानी की। Let's go. अब लेके चलते हैं अपनी गाड़ी को अपने घर के पास ये सारी की सारी लकड़ियाँ लगाने के लिए। ये मैंने कर दिया इसे अटैच और अब मुझे इसे यहाँ पे लाके खड़ा करना होगा अपने घर के फ्रंट में, ताकि मुझे पता चलते जाए कि आखिरकार जो चीज़ मैंने बनाई है वो दिख कैसी रही है। Let's go, इसे मैं साइड खड़ी कर देता हूँ और शायद से फिर से बारिश वाला मौसम हो चुका है तो मुझे इसे यहाँ पे लगाना है। बट सबसे पहले मुझे इसका बेस कंप्लीट करना होगा। Let's go, ये उठाई, ये लगा दी। सेम टू सेम मुझे इसे हर जगह लगाते जाना है। अब ऊपर की जो वॉल है ये भी कर देते हैं, फिर फ्लोर ये भी कंप्लीट, ये वाला फ्लोर, फिर ये वाली वॉल। अब ये रैंप की बारी है। रैंप में मुझे दो प्लैंक्स और ला के लगाने हैं। रुक जाओ, मैं ये ऊपर से उठाता हूँ। ये हो गया रैंप, ये हो गया उसका फ्लोर। यहाँ पे भी एक वॉल लगनी है और इधर भी मुझे कंप्लीट करना है। भाई साहब अंदर तो काफी सारे फ्लोर बचे हैं। मुझे लग रहा है कि लकड़ी की थोड़ी बहुत कमी पड़ने वाली है। वैसे यार ऐसी बात नहीं है, पूरा का पूरा फ्लोर तो कंप्लीट हो चुका है, पर अभी भी बहुत सारे वुडन प्लैंक्स बचे हुए हैं। अब बारी है थोड़े से बैक साइड की और चारों तरफ की वॉल की, फिर मुझे बनाना है ऊपर वाला फ्लोर। और अभी तो आधे वुडन प्लैंक्स यूज हुए हैं, मैं खाली पीली टेंशन ले रहा हूँ। One two three, one two three four five six seven. Finally guys ground floor पूरा कंप्लीट हो चुका है और कितना ज़्यादा बढ़िया लग रहा है ना यार ये कंप्लीट होने के बाद। और मैंने एक छोटी सी चीज़ सोच रहा था कि अगर हम लोग यहाँ पर अपने गैराज के लिए एक बढ़िया सी रूफ बना देंगे तो वो भी तो काफ़ी ज़्यादा बढ़िया रहेगा ना। मतलब अभी वैसे घर की लुक तो काफ़ी ज़्यादा सही आने वाली है पेंट होने के बाद। अभी इसमें पेंट नहीं हुआ है ना, इसलिए थोड़ी बहुत कमी लग रही है। वैसे ऑनेस्टली बताऊँ ना तो घर का ये वाला पार्ट मुझे ज़्यादा अच्छा लग रहा है। मतलब यार ये सच्ची में ना थोड़ी सी फ्रंट साइड वाली लुक आ रही है और वो वाली जो है ना वो थोड़ी बैक साइड से लुक आ रही है, क्योंकि वैसे ऐसी बात नहीं है यार, ये भी थोड़ी फ्रंट ही है अगर देखा जाए, बस थोड़ी बहुत चेंज है, तो जो मर्जी हम फ्रंट मान सकते हैं। अब ना मैं पेंट लेकर आया था तो मुझे पेंट भी चेक करना है। सेकंड फ्लोर हम लोग, मतलब कि जो इसके ऊपर वाला फ्लोर है वो हम बाद में बनाएंगे, पहले पेंट करके देखते हैं। अरे वहां पर तो येलो था, ये थोड़ा सा ग्रीन कैसे हो गया यहाँ पर आने के बाद? बड़ा यार जो भी हो थोड़ा बहुत तो ठीक लग रहा है। यहाँ पर अगर हम लोग ये वाला करते हैं और इसके बगल में भी सेम टू सेम यही कर देंगे, काफ़ी ज़्यादा चमकीला घर नहीं हो जाएगा, <laughs> बट ठीक लग रहा है यार, बुरा तो नहीं लग रहा, बस थोड़ा चमकता धमकता सा कलर हो जा रहा है। अ, वो बैक साइड पे अलग से करना होगा, ठीक है, अंदर हम लोग थोड़ा अलग ही पेंट करने वाले हैं। फिलहाल अभी ये यूज़ करा है तो बाहर वाली साइड पे हम लोग पेंट ना कंप्लीट ही कर देते हैं जब तक ये चलता है। यहाँ पर भी, यहाँ पर भी, यहाँ पर भी, क्या पूरे घर में कर देंगे इससे? ओ वाह, ये तो ख़त्म ही नहीं होने का नाम नहीं ले रहा। Let's go, यहाँ पर भी पेंट हो गया, ये वाली वॉल भी, ये वाली वॉल भी और ये वाली वॉल भी। तो घर के बाहर का पेंट भी हमने पहले ही कर दिया, बाकी काम हम बाद में देखेंगे। अभी मुझे पता करना होगा इसके अंदर कितना पेंट बचा, शायद हम लोग इसे ट्वेंटी टाइम यूज़ कर सकते हैं। हाँ अभी इसमें चार बारी हम लोग और कहीं ना कहीं पेंट कर सकते हैं। बाकी हाँ हम लोग जब मर्जी चाहें तब इसका कलर चेंज कर सकते हैं। और आप लोग ना मुझे कमेंट्स में जाके बताना कि मुझे कौन सा कलर करना चाहिए। येलो के साथ ना रेड भी सही लगता है। खैर पेंट का काम हम लोग बाद में देखेंगे, अब हम लोग अपने घर का ना फर्स्ट फ्लोर बनाते हैं। तो ये वाला पार्ट कंप्लीट हो चुका है, ऊपर जाने की सीढ़ियाँ बनानी है मुझे। तो सबसे पहले देखो, अगर फर्स्ट फ्लोर बन रहा है तो सीधी सी बात है उसके ऊपर जाने का रास्ता भी तो होगा ना कहीं ना कहीं से। दो टाइप की स्टेयर्स हैं, एक स्टेयर है ये वाली, जो कि वे, वे, वेट कहाँ लगेगी ये? आ, इधर, हाँ वेट कुछ इस तरीके से मुझे लगाना। ओ नाइस, ये काफ़ी सही है। हाँ तो स्टेयर्स भी समझ लो अपनी हो गई। कुछ इस तरीके से हम लोग ऊपर जाएंगे, पहले ऊपर चलते हैं फिर ऊपर का बनाएंगे। Let's go. Planks ना सारे के सारे मैं नीचे को अनलोड करवा देता हूँ। ये उठाए फेंके, उठाए फेंके, उठाए फेंके। अब इसे अंदर लेके चलते हैं। मुझे इसे यहाँ पे प्लेस करने हैं सिक्स। ये बन गई ऊपर की स्टेयर। अब मुझे पूरा प्रॉपर ब्लूप्रिंट बनाना पड़ेगा इसका कि किस तरीके से फ्लोर होने वाला है, किस तरीके से उसके रूम होने वाले हैं। हम्म, तो ये मैं ढूंढ रहा था इतनी देर से कि वुड फ्लोर कहाँ पे चला गया। कुछ इस तरीके से यहाँ पे लगेगा, फिर इसके आगे लगेगा, और, और आगे जाने के लिए हमें इसके ऊपर चढ़ना पड़ेगा ना, राइट। अब हम लोग चलते हैं इसके आगे आगे। तो ये वाला जो फ्लोर है ना, ये थोड़ा सा मुझे छोटा रखना पड़ेगा नीचे वाले फ्लोर से, तभी थोड़ी अच्छी लुक आने वाली है, वरना तो पूरा ये एक बिल्डिंग बन जाएगा। लेट्स गो, यहाँ पर ये लगा दिया, सेम टू सेम इस साइड पे भी, फिर इस साइड पे भी, फिर ओ नीचे आ गया मैं। ऑल राइट, एक यहाँ पे लगाना है और एक यहाँ पे लगाना है। अब मिड में मैं कैसे, ओ वेट, मैं यहाँ से वहां तक का एक्सेस ले सकता हूँ। Let's go. तो ये कंप्लीट हो चुका है। अब बस मुझे ना ऊपर एक मस्त रूम बनाने का है। मेरे पास ना एक छोटा सा मस्त आइडिया हो रहा है। हम लोग ना यहाँ पे एक बालकनी भी बना सकते हैं। अगर मैं कुछ इस तरीके से इसे यहाँ पे लगा दूं मेन गेट के आगे, तो एक मस्त छोटी सी बालकनी यहाँ पे बन जाएगी कुछ इस टाइप की। हाँ ये तो इनकम्प्लीट लग रही है, वेट मुझे ये हटाना पड़ेगा, ये गंदा लग रहा था। हाँ अभी सही है, अभी ठीक है। नहीं नहीं नहीं, ये काफ़ी ज़्यादा ऑकवर्ड लग रही है। यहाँ पर एक और लगा देता हूँ, यही ज़्यादा बेटर था। तो अभी अपनी ये बालकनी यहाँ पे बन जाएगी और बैक साइड का जो हाउस है हम लोग इसे थोड़ा सा पीछे करके बनाएँगे। और मुझे यहाँ पर एक गैराज रूफ भी बनानी है, जो कि काफ़ी ज़्यादा सही लगने वाली है तो कुछ इस तरीके से यहाँ पे बना देते हैं। ऑल राइट तो अभी लगने वाला है ऊपर वाला फ्लोर काफ़ी बढ़िया बट अभी इसकी वॉल्स तो हमने सेट ही नहीं करी ना तो इसकी वॉल भी हमें सिलेक्ट करनी होगी। सबसे पहले मैं यहाँ पर ये जो विंडो है, इसको मैं फ्रंट साइड में लगाने वाला हूँ कुछ इस तरीके से, और एक विंडो लगेगी अपनी इधर। ये वाला एरिया मैं सारा का सारा ना ऐसे ही ओपन छोड़ूँगा तो एक यार आगे क्यों नहीं लगा पा रहा मैं? अब आगे का काम हम लोग तभी कर पाएँगे जब हम लोग इसके फ्लोर में ये वुडन प्लैंक्स लगा देंगे। तो यहाँ से नीचे से ओके लग गया। टॉप फ्लोर कंप्लीट हो चुका है। अब बस इसकी जो बालकनी है, यहाँ पर मुझे प्लैंक्स लगाने हैं फटाफट से। तो ये मैं उठाता हूँ एंड यहाँ पे लगा देता हूँ। इस साइड में भी कुछ ना कुछ है, इधर भी लगा देते हैं बाद में, क्योंकि बाद में लगाओ चाहे अभी लगाओ, लगाने तो हैं ही हमें। तो अभी हम लोग चलते हैं ऊपर वाले फ्लोर पे आगे का काम करने के लिए। हम्म तो अब मुझे डिसाइड करना होगा कि आखिर किस तरीके से यहाँ पर वॉल्स एंड ये विंडो वाली वॉल लगने वाली है, डोर फ्रेम कहाँ पे लगेगा, ये सब कुछ। तो सबसे पहले हम लोग ये जो विंडो वाली वॉल है ना, ये डिसाइड करते हैं। तो बैक साइड मैंने सोचा पूरी बालकनी हम लोग रखेंगे। तो यहाँ पे मैं दो ये लगाता हूँ और इधर बीच में मैं लगाने वाला हूँ एक प्रॉपर गेट। गेट लगाने के लिए मुझे चाहिए होगा डोर फ्रेम, जो कि लगेगा यहाँ पे। और अभी ये लग रहा है काफी सही। तो हम लोग यूँ चढ़ के ऊपर आएँगे, देन अपनी एंट्री कहाँ से होनी चाहिए वो मुझे देखना होगा। यहाँ से, यहाँ से एंट्री काफी ज्यादा बढ़िया रहेगी। तो एंट्री करने के लिए हमें यहाँ पर भी एक डोर फ्रेम लगाना है और यहाँ पर एक लगानी होगी वॉल, ठीक है। वैसे अगर हम लोग इसको एक छोटा सा स्टोर रूम बना दे तो भी काफी ज्यादा सही रहेगा, बट नहीं यार एक बड़ा रूम ऊपर रखते हैं, सिर्फ और सिर्फ सिंगल रूम। उसके लिए मुझे यहाँ पे लगानी होगी वॉल एंड इस साइड पे भी लगानी होगी एक सिंपल वॉल। और अब आगे का काम करना है यार, ये वाला एरिया भी तो कवर करना होगा ना, तो इसमें भी पूरे में वॉल ही चलने वाली है कुछ इस तरीके से। तो सेम टू सेम यहाँ पर भी एक वॉल लगाते हैं, इधर भी वॉल लगाते हैं एंड यहाँ पर लगाते हैं विंडो। ओके, तो यहाँ पे विंडो लग चुकी है। अब ये एक बड़ा रूम हो जाएगा एंड यहाँ से अपनी एंट्री हुई ऊपर को, हम लोग घुसे ही हूँ अपने कमरे में। पर ये क्या जगह है, ये तो कुछ समझ नहीं आ रही ना, यहाँ वॉल लगाते हैं। अब काफ़ी ज़्यादा सही लग रहा है क्योंकि काफ़ी ज़्यादा कंप्लीट हो चुका है। देखो मैं समझाता हूँ, हम लोग ऐसे नीचे से ऊपर जाएंगे या आगे ऊपर। ये है रही अपनी एंट्री, यहाँ से हम लोग घुसे, इधर एकदम प्यारी सी विंडो है जहाँ पर हम सारा व्यू ले सकते हैं। फिर हमें राइट घूमना है, राइट में हम लोग यहाँ पर अपना कोई टेबल वगैरह लगा सकते हैं जो भी काम करने के लिए चाहिए। और इधर बालकनी से मस्त अपने बार्न का व्यू ले सकते हैं। बाहर आए, इधर हमारा जो गैराज है वो तो अभी ढक जाएगा, ये बिल्कुल भी पता नहीं चलेगा नीचे क्या है, इसलिए यहाँ पर भी अभी लगे हाथ ना एक वॉल लगा देता हूँ। इधर एक वॉल लगेगी एंड हर जगह विंडो लगने वाली है। तो ये रही विंडो, एक लगी यहाँ पे, एक लगेगी यहाँ पे, देन उसके बाद एक विंडो मैं सोच रहा हूँ यहाँ लगा दूँ और इधर तो वॉल लगाएंगे प्रॉपर, क्योंकि इतनी ज्यादा विंडो लगा के हमें हवा महल भी नहीं बनाना है कोई। एक डोर फ्रेम यहाँ पर लगा देते हैं और यहाँ पर अब मुझे छोटी वाली शॉर्ट वॉल भी लगानी होगी पूरे में। लेट्स गो, इसकी बात कर रहा था मैं। तो यहाँ पर हम लोग एक, दो, तीन, चार। फाइनली गाइस ये अपनी बालकनी भी पूरी कंप्लीट हो चुकी है। सेम टू सेम मुझे बैक साइड वाली बालकनी में भी ऐसी लगाना है।
Three four finally guys अपना जो फ़र्स्ट फ्लोर है वो भी पूरा कंप्लीट हो चुका है। अभी हम लोग चलते हैं जल्दी से नीचे, एक बार इसकी लुक देखते हैं और सोने के लिए चलते हैं, क्योंकि अब बाकी का काम हम लोग नेक्स्ट डे करने वाले हैं, मतलब सोने के बाद करने वाले हैं। ऑल राइट गाइस, मैं सो के उठ चुका हूँ और अभी मुझे बाकी का काम कंप्लीट करना है। और ये देखो भाई, येलो कलर कितना ज़्यादा चमक रहा है। मैं ऑनेस्टली बता रहा हूँ, इसके साथ अगर अभी हमने ब्लैक कलर मिक्स कर दिया ना, मतलब इसका ये जो फाउंडेशन है इस पे लगा दिया, साइड वाले फेंस पे लगा दिया, तो काफ़ी ज़्यादा बढ़िया लगेगी इसके लुक। बाकी अभी ना कल रात को मैं दोबारा से अपने पिग को खाना देने गया था, मैंने एकदम प्रॉपर ना स्केड्यूल बना लिया कि मुझे इनको खाना देना है, फिर उसके बाद जाके सोना है। और अभी देखो इनकी जनसंख्या कितनी ज़्यादा हो गई है। और भाई इनको ना खाना देना बहुत बड़ी प्रॉब्लम है, मतलब बहुत जल्दी खाना ख़त्म कर देते हैं, उसके बाद दोबारा फिल करना पड़ता है। तो मैं इसका सॉल्यूशन ढूंढूंगा, मुझे एक ऑटोमेटिक सिस्टम बनाना पड़ेगा जिससे इन्हें बस अपने आप ही खाना मिलता जाए और मुझे कुछ ना करना पड़े। फिलहाल अभी मेरे को अपना सबसे पहले घर कंप्लीट करना है और वो मुझे ही करना पड़ेगा, ठीक है, वो ऑटोमेटिक नहीं होगा। एक यहाँ पे लगाना है मुझे और फिर यहाँ पे लगाना है। अब मुझे जाना पड़ेगा बार बार ही ऊपर आगे का काम करने के लिए। वन टू, लेट्स गो. इधर भी लगा देते हैं दो। तो ये उठाई मैंने लकड़ियां एंड जंप, और इधर प्लेस, फिर जंप, इधर प्लेस। हम्म, बैक साइड का काम तो मैं यहीं से कर सकता हूँ। और अपनी अब गैराज में ना गाड़ियां एकदम मस्त आके खड़ी हो जाएंगी, किसी को कोई दिक्कत भी नहीं आने वाली यहाँ पे। वैसे अगर मैं गाड़ियां बाहर लगा दूं तब किसको दिक्कत आएगी, मुझे ये नहीं समझ आ रहा। यार मेरे सारे के सारे वुडन प्लैंक्स खत्म होने वाले हैं और मुझे ऐसा लग रहा है कि मुझे दोबारा मार्केट जाना होगा। थोड़े से बचे हैं इसके अंदर बिल्कुल। और अभी मुझे बस एक रूफ बनानी है, ज़्यादा कुछ नहीं करना। रूफ तो एकदम ट्रायंगल वाली जो होती है ना, थोड़े चाइनीज हाउस में चलती है, वो वाली बना के ख़त्म करेंगे। वन टू थ्री फोर और एक वॉल लगी बस। इसके बाद सारा का सारा काम पेंट का बचा है। फिर हमें अपने घर में बहुत सारा सामान ला के रखना है, वो तो अपने ऊपर डिपेंड है हम क्या क्या इसके अंदर ला के रखते हैं। और उससे इंपॉर्टेंट काम है कि हमें इस घर के अंदर लाइट्स लगानी है। हाँ, इसमें ट्यूब लाइट भी हम लोग खरीद के ला सकते हैं, उसे बना सकते हैं और अपने घर में जहाँ चाहे वहाँ लगा सकते हैं, ताकि इसके अंदर थोड़ी बहुत रोशनी रहे। क्योंकि अगर आप नीचे देखोगे ना, देखो दोपहर हो रही है और कितना अंधेरा सा हो रखा है, तो लाइट्स पे डिपेंड करेगा। और अभी मुझे डिवाइड भी करना है कि कौन सा रूम कितना बड़ा होने वाला है। अभी मैंने रूम्स नहीं बनाया, बस एक हॉल बना दिया है। तो एक आध हम लोग रूम डिवाइड करेंगे, यहाँ पर पार्टीशन होगा अभी। वैसे भी अभी हमें एक बारी और जाना होगा हार्डवेयर स्टोर पे, क्योंकि अपने पास पेंट सारा नहीं है, हमें और पेंट वहां से लेकर आना है। फिलहाल अभी हम लोग आगे का काम करते हैं। हमें यहाँ पर डोर भी तो लगाने थे हर जगह, तो ये रहा वुडन डोर। और अच्छी बात है कि वुडन डोर में हमें बिल्कुल भी मेटल की जरूरत नहीं पड़ती, ये बस वुड से ही पूरा कंप्लीट हो जाएगा। तीन लग गए हैं, नीचे भी मुझे लगा के आने हैं, एक यहाँ पे लगना था, एक यहाँ लगना है, एक यहाँ लगना है, एक यहाँ लगना है, बस इसके अलावा नहीं है कहीं। इसको कंप्लीट कर देते हैं वन। अब इसे, ओ वेट, अब इसे ओपन करना होगा। नाइस, सेम टू सेम ऐसे बैक साइड पे एंड सेम टू सेम ऊपर वाली साइड पे। एक बारी ना मैं इन डोर पे ब्लैक पेंट करके देखता हूँ कि कैसे लगने वाले। अबे एकदम लुक चलेगी, रुक जाओ। पेंट हुआ भी है या फिर नहीं हुआ, मेरे को तो ये नहीं पता चल रहा। हुआ है, हुआ है, इसमें दिखा रहा है हुआ है। अभी अरे हे, कितना गंदा लग रहा है ये डोर, ऐसे लग रहा है इसके टेक्सचर उड़ गए। मुझे इसे वापस ठीक करना है भाई, रुक जा, पेंट वापस उतर जा प्लीज। यार ये वापस भी नहीं उतरेगा, नाश पड़ेगा भाई। गलती से भी ना कभी डोर को ब्लैक कलर का मत करना, वरना ये हालत हो जाएगी। अब ना मुझे भाई यहाँ पे बनानी है रूफ, और रूफ के लिए अपने पास स्टेयर्स है। ओ वेट, इस जगह का यूज हम लोग स्टेयर्स के लिए नहीं कर सकते क्या? मैं तो सोच रहा था ये जगह वेस्ट हो गई, बट ये तो बहुत ज़्यादा बेस्ट है। यहाँ से हमारी स्टेयर्स चली गई, किसी को क्या दिक्कत। अगर कोई बंदा यहाँ से सीढ़ी चढ़ के आया फिर घूम के जाएगा और ऊपर जाना है, यहाँ से फिर चढ़ जाओ, let's go. ये काफ़ी ज़्यादा बढ़िया था, बट ये बिल्कुल बढ़िया नहीं है यार। ये डोर मेरे को बहुत ज़्यादा गंदा लग रहा है, सच्ची बता रहा हूँ। और जैसा कि मैंने कहा था कि अपने पास वुड खत्म होने वाली है और वो खत्म हो चुकी है। ऑल राइट गाइस, तो फाइनली मैं हार्डवेयर स्टोर जाके और भी बहुत सारा सामान लेकर आ चुका हूँ, जो कि हमारे इस बड़े से मेंशन को बनाने के काम आने वाला है। और इसमें सबसे ज़्यादा है प्लैंक्स, क्योंकि अपने पास सारे प्लैंक्स खत्म हो गए थे। और फिनिशिंग देने के लिए है अपने पास बहुत सारी पेंट बकेट्स, वो भी अलग-अलग कलर की। लास्ट टाइम मैं ब्लैक कलर लेके आया था जो कि बहुत ज़्यादा घटिया है, बट इस टाइम मैं red colour, cream colour and थोड़ा वाइट कलर और कुछ ब्राउन कलर लेकर आ चुका हूँ, जो कि सारे के सारे मुझे यहाँ पे लगाने हैं। फिलहाल अभी ना जल्दी से हम लोग ऊपर चलते हैं, क्योंकि जो टॉप फ्लोर का मीन्स रूफ का जो ब्लू प्रिंट है वो अभी भी कंप्लीट नहीं हुआ है। तो यहाँ पर मैंने दो तीन वॉल्स बना दी थी, तो इसे सबसे पहले हम लोग कंप्लीट करते हैं, उसके बाद अपना सारा काम खत्म हो जाएगा। तो सबसे पहले मुझे यहाँ पे ना वुडन फ्लोर लगाने हैं ताकि ये वाला जो पार्ट है यहाँ खत्म हो जाए। वैसे भी वुडन फ्लोर बस इस तीन जगह पे ही लगने वाले हैं, इसके बाद अपना जो घर है ना वो यहीं तक बनेगा। और वैसे भी इसके ऊपर तो प्रॉपर रूफ आने वाली है, तो मैं यहाँ पर बस कुछ इस तरीके से ब्लू प्रिंट लगाता जाता हूँ। बाद में हम लोग एक ही बार में यहाँ पर ना वुड ला के लगा देंगे ताकि एकदम मस्त फिनिशिंग आए। ऑल राइट गाइस, तो चारों तरफ अपनी ये चीज भी मस्त कंप्लीट हो गई है। अब जैसे छत पे ट्रायंगल सा नहीं होता, मुझे यहाँ पर वो लगाना है ट्रायंगल वाली वॉल। अब पहले मुझे इतने में ना वुड लाके लगाना चाहिए, फिर आगे का काम ना सही से समझ में आएगा। ये सारा का सारा सामान भी मुझे गाड़ी से ना अनलोड करना पड़ेगा, तभी हम लोग यहाँ से वुडन प्लैंक्स उठा पाएंगे। Let's go, अब उठाकर इसे आगे लेके चलते हैं। हम्म, तो फाइनली अब मैंने इस रूफ को कंप्लीट कर दिया है। अब इस पे जो साइड में से ट्रायंगल्स होते हैं ना, मुझे वो लगाने हैं, तो उसको लगाने के लिए इसे कंप्लीट करना जरूरी था। तो यहाँ पे दो टाइप के हैं, कुछ एक इस टाइप से लगेगा, ये भी अच्छा है, ये हम लोग यहाँ पर प्लेस कर देते हैं। और इसके फ्रंट में लगने वाला है ये, आ, ये तो काफी सिमिलर है, वुड रूफ। हाँ ये लगनी है यहाँ पर कुछ इस टाइप से। ऑल राइट, तो ये वुडन रूफ मैं ढूंढ रहा था इतनी देर से, ये यहाँ पर कुछ इस तरीके से लगते जाएगी। और अब आप लोग देखो घर की लुक कितनी अच्छी आ रही है ना बैक से। मुझे इसे बस यहाँ पर अब ऐसे रोटेट करके लगाते जाना है। गाइस अभी ना मैं एक ही बार में जाके बहुत सारे ये वुडन प्लैंक्स लेकर आ चुका हूँ। मेरा दिमाग खराब हो गया था भाई बार बार जाके, मैंने कहा एक ही बार लेके चलते हैं। अबे हेलो, भाई साहब ये ये डियर मेरे घर में क्या करने आया हुआ था? <laughs> अलग ही है भाई। चलो कोई नहीं, फ़िलहाल अब मुझे इसे कंप्लीट करना है भाई। अभी हो जाएगा काम, मुझे दोबारा लकड़ियाँ लेने नहीं जाना। मैं अपने पूरे के पूरे घर की रूफ ना यहीं पर नीचे से कंप्लीट कर दूँगा, कुछ इस तरीके से प्लैंक लगा लगा के। जंप मार के लगा रहा हूँ, ऊपर जाने की ज़रूरत नहीं। सेम टू सेम यहाँ पर भी जैसे जंप मारा, ये प्लैंक्स लग गए इधर भी। साइड वाला तो सारा काम कंप्लीट हो गया, अब बस मिड का काम बचा है, वो भी हो गया। ऑल राइट गाइस तो फाइनली जो अपना मेंशन है वो ऑलमोस्ट 90 परसेंट कंप्लीट हो चुका है बाहर से, मीन्स उसका एक्सटीरियर 90 परसेंट कंप्लीट हो चुका है। बस जो एक रूफ है ना वो भी थोड़ी सी रह रही है और साथ ही कहीं कहीं पर ना इनकम्प्लीट सा लग रहा है, तो वो भी मुझे करना होगा। जैसे यहाँ पर भी काफ़ी इनकम्प्लीट लग रहा है, जैसे इधर से छोटा हो गया और इधर से बड़ा हो गया। मुझे ये दोनों बराबर करने होंगे। वेट, मेरे को इस वाले को तोड़ना होगा एंड यहाँ पर मुझे बिल्ड करना होगा एक और कुछ इस टाइप से। One and two, let's go. पता नहीं यार मुझे क्यों घर बनाने में इतना ज़्यादा मज़ा आता है। हम्म, अब वो सब तो हो गया। एक वॉल मेरे हिसाब से यहाँ पे भी लगनी चाहिए और सेम टू सेम यहाँ पर भी एक ट्रायंगल वाली लगेगी ताकि ये पूरा कंप्लीट हो जाए। आ, ये वाली कुछ इस तरीके से यहाँ पे आएगी। Let's go, अभी ये पूरा कंप्लीट हो जाएगा। अब एक फ्लोर ऊपर और बनना है, लेकिन नहीं वैसे जरूरी नहीं है। अगर हम लोग चाहें ना तो कुछ इस तरीके से यहाँ पे रूफ बना के इसे कंप्लीट कर सकते हैं। हाँ, खाली पीली फ्लोर क्यों बनाना है, यहाँ पर ये कंप्लीट हो तो जाएगा, बट जैसे कहीं कहीं पे वुड नहीं लग पा रही। रुक जाओ, यहाँ पर नहीं लग रहा है, वेट क्यों? ओके गाइस, तो भी मैं समझ गया इधर वो रूफ क्यों नहीं लग रही थी, क्योंकि इधर कोई वॉल ही नहीं है, उसे सपोर्ट भी चाहिए होगा ना। तो अभी हम लोग शायद इसके ऊपर रूफ लगा सकते हैं। हाँ, इसीलिए नहीं लग रही थी। Let's go, अभी गाइस अपना घर पूरा कंप्लीट हो गया है। अब बस मुझे ना यहाँ पे वुड ला के लगानी है फाइनली। फाइनली इसके बाद हम लोग इसमें पेंट करेंगे बस, फिर इंटीरियर हम लोग बाद में करेंगे। वो आप लोग मुझे बताना कि मुझे क्या-क्या घर के अंदर ला के रखना चाहिए, क्योंकि इस गेम के अंदर बहुत सारा सामान है। मुझे यहाँ पे किचन भी बनाना है, बाथरूम भी बनाना है, स्टोरेज रूम भी बनाना है, अपना एक क्राफ्टिंग रूम भी बनाना है और बहुत कुछ इसके अंदर हम लोग कर सकते हैं। ओ गाइस let's go, finally अपना जो रेंच है वो पूरा का पूरा कंप्लीट हो चुका है। अब बस मुझे इसमें करना होगा पेंट। अंदर का जो पेंट है ना वो मैं बाद में करूंगा। आप लोग मुझे कमेंट्स में जाके जरूर बताना कि मुझे ग्राउंड फ्लोर पे कौन सा पेंट करना चाहिए और वॉल्स पे कौन सा पेंट करना चाहिए और क्या-क्या सामान ला के रखना चाहिए। फिलहाल अपना जो मेंशन है भाई बहुत ज़्यादा तगड़ा लग रहा है यार देखने में, मतलब सच्ची में काफ़ी ज़्यादा लग्जरी बना दिया मैंने। अब बस डिपेंड करेगी इसकी लुक इसके पेंट पे। तो जो जो मैं पेंट लेकर आया हूँ ना, सबसे पहले हम लोग इसके ऊपर करते हैं। जैसे रूफ के लिए मैं रेड कलर लाया हूँ और नॉर्मल वॉल्स के लिए मैं ये वाला कलर लाया हूँ, और जितने भी डोर है ना उन सब पे मैं ये ब्राउन वाला कलर करने वाला हूँ। पहले ना इस ब्लैक वाले डोर पे करके देखते हैं क्या ये डोर, ओ नाइस, मैं काफ़ी सही कलर लेकर आया हूँ। दोनों साइड से हो चुका है और अभी मैं इसे बंद करूंगा तो काफ़ी सही लुक आ रही है। अब हम लोग अंदर चलते हैं, पूरे के पूरे घर में ना अभी जल्दी से हम लोग पेंट कर देते हैं। पहले इसमें करा इधर से फिर इधर से, थोड़ा पुराना सा लग रहा है पता नहीं क्यों, बट हाँ ठीक है, अच्छा डोर लग रहा है। गलती से मैंने पेंट पे वो वॉल पे भी कर दिया। इसको उठाओ, वन टू लेट्स गो और जो बाहर वाले फेंस है ना, यहाँ पे भी यही वाला पेंट कर देते हैं, बढ़िया लगेगा। हाँ नाइस अच्छा लग रहा है। घर की सीढ़ियों पे भी मैं यही वाला पेंट करने वाला हूँ। अब चलते हैं जल्दी से हम लोग ऊपर। ये वाले डोर पे भी यही पेंट, ऐसे भी। तो घर के सभी डोर पे पेंट हो गया है। मैं ना ग्रे कलर का भी पेंट लेकर आया था और वो वाला जो पेंट है ना, वो मैंने सोचा था कि हम लोग ना इस गैराज के रैंप पे यूज़ करेंगे। ओ वाह, काफ़ी सही, बुरा नहीं लग रहा भाई। देखो अब ना थोड़े रास्ता रोड वाली फील आ रही है। तो ये पेंट मैं यहाँ पर लगाने के लिए लाया था। हाँ काफ़ी सही लग रहा है। अब घर के बाहर भी मुझे हर एक फेंस पे ब्राउन वाला पेंट यूज़ करना है, बट घर की वॉल के लिए मैं ये वाला पेंट लेकर आया था। अब देखते हैं कि ये ज़्यादा बेटर लग रहा था। ये तो पहले वाली वुड की तरह हो गया ना, बट ठीक लग रहा है मुझे, अच्छा लग रहा है भाई सच्ची में। अबे यार मैंने गलती से गेट पे भी कर दिया, चलो कोई नहीं। यहाँ पर पूरे घर में हम लोग ये वाला पेंट कर देते हैं। अपने पास ना गाइस एक ये वाला पेंट भी है, ये मुझे ज़्यादा बेटर लग रहा है। वहाँ पर ना मैंने कुछ अलग अलग टाइप के दो पेंट खरीदे थे, मेरे को याद नहीं आ रहा मैंने ये वाला पेंट क्यों खरीदा था, बट हाँ मेरे हिसाब से ये वाला ज़्यादा गुड लुकिंग है। लेट्स गो, पूरे घर में यही वाला करते हैं। ऑल राइट, तो अब आपको समझ आ जाएगा मैं ये वाला पेंट क्यों लेकर आया था, ताकि इन दोनों का कॉम्बिनेशन एकदम मस्त मैच हो। और अब मैं आप लोग को ना एक बारी फ्रंट लुक दिखाता हूँ अपने घर की। ये देखो यहाँ पर जितना भी लकड़ी वाला एरिया था वहाँ पर मैंने ये वाला पेंट लगाया है, ऊपर भी वाला पेंट लगाया है, बट हर एक वॉल पे कुछ इस तरीके का पेंट है। और सेम टू सेम यहाँ पर भी मैं यही वाला पेंट लगाने वाला हूँ इसके बैक वाली साइड पे। वन टू थ्री और टॉप पे one two three and four. Let's go. अब आ रही है ना लग्जरी मेंशन वाली लुक। अब तो गाइस सब कुछ हो गया, लेकिन आगे का काम करने के लिए मुझे ना रूफ टॉप पे जाना पड़ेगा यार, तभी हम उसे कर पाएंगे। फिलहाल ये जो है इसको मैं सोच रहा हूँ कि ना ब्राउन कर देते हैं, थोड़ा गेट से भी मैचिंग मैचिंग हो जाएगा और फ्रंट साइड भी थोड़ी बहुत अच्छी लगेगी। तो यहाँ पर भी मैं लगा देता हूँ। ये फ्रंट साइड करी थी तो सोचा बैक साइड भी कर देते हैं, और वो भी कंप्लीट हो चुकी है। और अब जो है भाई मतलब समझ लो पूरा कंप्लीट हो गया। बस जो रूफ है ना उस पर मुझे ले जाके रेड कलर करना होगा। लेट्स गो, फाइनली पूरा मेंशन कंप्लीट। बट रूफ पे मैं चढ़ूंगा कैसे यार? रेड कलर में लेकर तो बहुत सारे आया हूँ, बट मैं जाऊँगा कैसे? ओ जाने की क्या ज़रूरत है, हम लोग यहाँ से भी तो कर सकते हैं ना कुछ। नहीं नहीं कर सकते। अगर मैं यहाँ पे करूँ तो ओ वेट, यहाँ से भी हम लोग रूफ पे पेंट कर सकते हैं। मेरे को एक बारी बाहर जाके देखना होगा, हो भी रहा है या फिर बस एक बटन दब रहा है। रुक जाओ मैं देख के आता हूँ, दूर से पता चलेगा। ये ओ नाइस, रूफ पे भी पेंट हो रहा है और क्या ही चमक रहा है वो। चलो भाई चलो, फाइनली अपना लग्जरी मेंशन कंप्लीट हो चुका है। और अभी ना फॉगी वेदर हो रहा है, इसलिए यार ये ना थोड़ा ब्लर ब्लर सा दिख रहा है। बट हाँ जब ऐसे एकदम मस्त मौसम होगा ना, पूरा सनी वेदर, तब आप लोग को एकदम रियल क्वालिटी दिखेगी इस घर की। तो चलो गाइस आज की इस वाली वीडियो में इतना ही। उम्मीद आप लोग को ये वाली जो वीडियो जरूर अच्छी लगी होगी और ये घर भी अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा हो तो कमेंट्स में जाके मुझे जरूर बताना, और ये भी बताना कि मुझे इसके अंदर और क्या-क्या लगाना चाहिए। बाकी इस वीडियो पर एम करते हैं फाइव लाख लाइक का, तो सभी लोग लाइक करके लाइक गोल कंप्लीट कर दो, और जो भी चैनल पर नहीं हो चाहूंगा सब्सक्राइब कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, गुड बाय।
Yeah.